मेरे सारे bed vs btc के साथियों सभी को नमस्कार। कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत ही ज्यादा खुश होंगे, क्योंकि सारे b.ed धारक को बहुत ही बड़ी जीत मिली है, वो भी सुप्रीम कोर्ट से और हाई कोर्ट से। और जैसा कि मैं आप लोग से वादा किया था, दावा किया था कि सारे b.ed धारक को जीत मिलेगा। सारे लोग बोल रहे थे चिल्ला चिल्ला कर डीएलएड वाले कि जितने भी b.ed धारक हैं, जो लोग जॉब कर रहे हैं, उनको हटा देंगे। मैं मैं बोला चिल्लाकर कि उनको दुनिया का कोई भी ताकत नहीं हटा सकता है, और सारे जॉब वाले सुरक्षित हो गए। अब बात आया था एम पी हाई कोर्ट का। एम पी वाले जितने b.ed धारक हैं उनको टारगेट किया गया। मैं बोला कि एम पी b.ed धारक को कोई भी नहीं हटा सकता, बस मेरा एक पॉइंट जो है कोर्ट में रखना जरूरी है। बस जो कोर्ट में बात रखा जाए, सुप्रीम कोर्ट वाला पॉइंट को उठाकर हाई कोर्ट में रख दिया जाए, सारे b.ed धारक सुरक्षित हो जाएंगे, सारे b.ed धारक जीत जीत जाएंगे। और याद होंगे, मैं थोड़ा सा ये पॉइंट को फिर से दोहराना चाहता हूं, क्योंकि जितने मेरे साथी हैं डीएलएड वाले अपने आप को बहुत ज्यादा सीनियर समझते हैं, और ये पॉइंट सारे जगह काम देगा। जितने भी b.ed धारक साथी हैं, चाहे तो वो सुप्रीम कोर्ट में जाए एडवोकेट, चाहे तो फिर हाई कोर्ट में जाए, अगर ये पॉइंट एडवोकेट रखते हैं कोर्ट में ये मैटर को, तो भाई सारे जगह b.ed धारक को जीत मिलेगा। जो लोग अपने आप को सीनियर समझते हैं, जो लोग काबिल समझते हैं, तो याद होगा आज के दो सप्ताह पहले मैं ये बात बोला था और ये बात मेरा हंड्रेड टेन परसेंट सही साबित हुआ। और पूरा जो जजमेंट आया है मध्य प्रदेश हाईकोर्ट का, ये पूरा मेरा ही वाला बात आया है। याद करिएगा, मैं एक बार फिर से सुनाता हूं क्या पॉइंट मैं बोला था, ठीक है। और खासतौर पे बिहार वाले, छत्तीसगढ़ वाले, मध्य प्रदेश वाले सारे लोग ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। जितने भी धारक है सारे के लिए बात इंपॉर्टेंट है।
आज हम बात करने वाले हैं बिहार b.ed एंट्रेंस एग्जाम दो हज़ार चौबीस के बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन का है। इस किताब में खास बात यह है कि इसमें इक्कीस सौ प्लस बहुविकल्पीय प्रश्न है, छह सॉल्व पेपर है और इस किताब के आपके नए सिलेबस के अनुसार अपडेट किए जाते हैं। इसीलिए इस किताब से बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में डायरेक्ट लड़ जाते हैं। और खास बात यह है कि इसके STUDY GUIDE के साथ साथ प्रैक्टिस सेट भी आता है, जिससे अपनी तैयारी को और भी मजबूत कर सकते हैं।
बात रखे गए थे, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है अगर एडवर्टाइजमेंट में b.ed शामिल है तो उन्हें इक्विटी मिलेगा, यानी कि हिस्सेदारी मिलेगा। जहां जहां नोटिफिकेशन आए थे उसमें अगर b.ed शामिल किया गया था राज्य सरकार के तरफ से, तब उनको भी हिस्सा मिलेगा। दूसरा, subject to the final outcome का बात किए जाते हैं, तो मैं आप लोग को इस पर बात बताया था, सारे लोग जानते होंगे जो लोग मेरा वीडियो देखे होंगे। और सेम मैटर जो हाई कोर्ट का, मध्य प्रदेश हाई कोर्ट का जो आया है भाई फैसला, ये पूरा इसी पे आया है और यही बात रखे गए। पूरा जो समरी है, पूरा सारांश है, इसी पे है। मैं जो बात बोला था आज के दो सप्ताह पहले, और कहीं ना कहीं जो हम लोग का एडवोकेट है यही वाला बात ये कोर्ट में रखे भी थे। तुषार मेहता जी थे, भैया उतरे हुए थे, सरकार पक्ष में था। मैं बोला था कि जहां जहां सरकार पक्ष में है दुनिया का कोई भी ताकत इसको हिला नहीं सकता। बिलीव नहीं किए, देखिए b.ed जीता। मैंने दूसरा बात बोला था, सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट में है फाइनल आउटकम का मतलब क्लियर कर दिया गया है कि किस तरह का फाइनल आउटकम। ध्यान दीजिएगा, सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में यह कहा है कि the case which might have had been institute by them, और यहां देम वर्ड का मतलब ऐसे b.ed कैंडिडेट हैं जिनके एडवर्टाइजमेंट में उनके स्टेट गवर्नमेंट ने b.ed को शामिल नहीं किया था, तो वो b.ed को शामिल करवाने कोर्ट गए थे। ऐसे ही कैंडिडेट को सुप्रीम कोर्ट ने रिलीफ नहीं दिया, ठीक है। और यहां पर यही बात हुई, जैसा कि आप जहां पर सुने, मैं आप लोग को जो पॉइंट रखा, जो जो हाईकोर्ट का फैसला है एम पी हाईकोर्ट का, किस मैटर पे है, subject to the final outcome, उसका कुछ अलग ही मैटर समझाए जा रहे थे। डीएलएड वाले कुछ अलग ही उसमें समझाते थे और सारे b.ed वाले कंफ्यूज रहते थे। और मैंने ये पॉइंट बोला था कि जहां जहां एडवर्टाइजमेंट में b.ed को शामिल किया गया है, ठीक है, वहां b.ed को कोई हिला नहीं सकता। वहां तो ज्वाइनिंग था भाई, यहां पर ज्वाइनिंग भी करा दिया गया, तो यहां पर तो प्रोस्पेक्टिव लागू होंगे ही नियम। पर जो हाईकोर्ट की तरफ से फैसला आया कि जहां जहां b.ed वाले खुद गए थे कोर्ट, यानी कि b.ed वालों को शामिल नहीं किया गया था, सरकार के द्वारा शामिल नहीं किया गया था नोटिफिकेशन में, और b.ed वाले खुद केस करने गए कि हम लोग को शामिल क्यों नहीं किया गया, ठीक है, तो ऐसे b.ed धारक को शामिल नहीं किए जाएंगे, ऐसे b.ed धारक ज्वाइन नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे तो कोई है ही नहीं भाई पूरे इंडिया में, कहां है कोई? कोई है नहीं है, तो इनका मैटर ही नहीं है। मैटर यहां आता है कि जिनको आप एडवर्टाइजमेंट में शामिल किए, ज्वाइनिंग तक करवाए, अब बोलते हैं कि उनको हटा देंगे। तो भाई सारे जगह तो b.ed अब जीत रहे हैं, अब डीएलएड वाले का मुंह बन रहा है। और मेरे जितने साथी हैं, मेरे सारे से रिक्वेस्ट है, सही जानकारी पाने के लिए, सटीक जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके जुड़े रहा करें, क्योंकि सही जानकारी आपको इस चैनल पर दिए जाते हैं। आप लोग देखते होंगे जो मैंने पॉइंट बोला वही पॉइंट, जो पूरा कोर्ट का जो फैसला हुआ यही पॉइंट पे फैसला हो गया और यही फैसला सामने निकल कर आया। मैं सब्जेक्ट टू आउटकम का बात क्या क्या बताया था आप लोग को, यही बात आज सारा बात सही हो गए। और मेरे जितने डीएलएड वाले साथी हैं ना भाई, आप लोग के पास जॉब है ना कुछ है, आप लोग से बस पैसा खींचते हैं वो लोग जो बोलते हैं कि मैं नेता बन रहा हूं, और पैसा खींचते हैं आप लोग से, और पैसा खींचकर वो लोग अमीर बन रहे हैं और सारे जगह केस आपको हरवा रहे हैं, सारे जगह केस हार रहे हैं। जहां जहां b.ed को शामिल होने का चांस नहीं भी था वहां भी b.ed को शामिल करवा रहे हैं वो। क्या मैं जितने b.ed धारक है मैं गलत बोल रहा हूं? कमेंट जरूर करिएगा, सही बोल रहा हूं ना? सारे जगह b.ed को जीत मिल रहा है कि नहीं? तो जितने भी डीएलएड वाले हैं वो लोग नेता को पैसा दे रहे हैं, नेता लगातार हार रहा है और बेचारा वो लोग रोड पे आ रहे हैं, नेता अमीर हो रहा है और जितने डीएलएड वाले साथी हैं वो लोग रोड पे आ जा रहे हैं। तो भैया क्यों लड़ रहे हो फालतू का, क्यों पैसा बर्बाद कर रहे हो आप? मत दो पैसा। और मैं तो ये मानता हूं कि b.ed वाला का नौकरी जा रहा है, b.ed वाले शामिल है, ज्वाइनिंग है, तो b.ed वाले लड़ रहे हैं। आप लोग किस लिए लड़ रहे हैं? आप लोग वैकेंसी निकलवाने के लिए बोलिए। अब तो कहीं b.ed वाले शामिल नहीं ना होंगे, अब जब से जजमेंट आया है उसके बाद से तो b.ed वाले कहीं शामिल नहीं होंगे, वन टू फाइव में भाई डीएलएड वाले ही रहेंगे। तो भैया वैकेंसी निकलवाइए, अब लड़ने का क्या मतलब है, अब लड़ने का क्या तर्क है? जो b.ed वाले शामिल हैं, जहां जहां ज्वाइनिंग कर चुके हैं, उनको रहने दीजिए। और एक बात और मैंने बोला था, याद होगा आप लोग को, कि अभी भी सुप्रीम कोर्ट जो जजमेंट दिया आठ अप्रैल दो हज़ार चौबीस को, बोला कि प्रोस्पेक्टिव लागू होंगे, ठीक है, और जहां जहां b.ed को जहां जहां एडवर्टाइजमेंट में शामिल था वहां, और जो लोग ज्वाइनिंग कर चुके हैं वो लोग प्रोस्पेक्टिव लागू होंगे। तमाम सारे जो बातें यहां पर आए थे, अभी भी जिस तरह से छत्तीसगढ़ वाले, अभी भी छत्तीसगढ़ वाले जाएंगे, अगर वहां पर गुहार लगाएंगे सुप्रीम कोर्ट में, तो उनको हंड्रेड टेन परसेंट रिलीफ मिलेगा। ये सुप्रीम कोर्ट के जज के पास पावर है कि जहां जहां ज्वाइन हुए हैं, जहां जहां एडवर्टाइजमेंट आए हैं और इसके मुताबिक से बच्चे लोग ज्वाइनिंग लिए हैं, तो उनको कोई हटा नहीं सकता। क्योंकि भाई यहां पर बच्चे का गलती है, बच्चे का कहीं पर गलती है, आप बताएं, अब संस्थान का गलती है, एग्जाम लेने, आप एग्जाम ले रहे हैं, फिर सारा कुछ करवाएं, अब उनको ज्वाइनिंग तक दिलवा दिया, उसके बाद बोल रहे हैं जॉब से हटाएंगे। यहां पर सर्विस रूल का भी मजाक उड़ा रहे हैं आप, सारी चीज का तो मजाक उड़ रहे हैं। तो यहां पर जितने भी हैं उनको अगर गुहार लगाया जाए, सही से बात को रखा जाए, क्योंकि ये पॉइंट जो मैंने दो पॉइंट बताया आपको, वो पॉइंट सुप्रीम कोर्ट का ही है, ये कोई मेरा पॉइंट नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट का ही पॉइंट है, ये सुप्रीम कोर्ट का ही जजमेंट है। और सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट बस वहीं पर जाकर रखना है आपको, और भटकना नहीं है, परेशान नहीं होना है। और जितने मेरे साथी हैं, जो लोग एक आध दो जो नेता थे जो डीएलएड वाले काबिल बन रहे थे, मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूं, बहुत ही ज्यादा काबिल बन रहे थे वो, बहुत ज्यादा काबिल बन रहे। पहले तो पैसा लूटे पूरा, जितने भी डीएलएड वाले हैं, बीटीसी वाले हैं उनसे, और पैसा लूट कर अमीर बन गए और डीएलएड वाले को रोड पे ला दिए। अब बोल रहे हैं, वही लोग बोलते थे कि कोर्ट को सम्मान करना चाहिए, कोर्ट को रिस्पेक्ट करना चाहिए, कोर्ट का जजमेंट को, जो कोर्ट का फैसला आता है उसको रिस्पेक्ट करना चाहिए। और जहां जहां जब जब b.ed अब जीत रहा है, सारी जगह b.ed को शामिल किए जा रहे हैं, तो अब उनके तरफ से बोले जा रहे हैं कि कोर्ट गलत है, कोर्ट गलत फैसला सुना रहा है, कोर्ट मेरा पॉइंट सुन ही नहीं रहा है, गलत बोल रहे हैं, बहिष्कार कर रहे हैं। तो अपना टाइम तो पलटने लगते हैं, हिलने लगते हैं, और दूसरे के टाइम में आप उछलते हैं, बहुत काबिल बन रहे थे। और जो मैंने बात बोला, ये बात मेरा हंड्रेड परसेंट सही हुआ। जो मैंने पॉइंट बोला, ये पॉइंट जो मध्य प्रदेश के जितने बच्चे हैं सुने होंगे उनको तो पता ही होगा कि कुणाल भैया क्या पॉइंट बोले थे और किस पॉइंट पे सुनवाई हुआ। और आखिरकार जो एमपी वाले जितने भी b.ed धारक साथी हैं, प्राइमरी वाले, सारे लोग सेफ है, सारे लोग एलिजिबल हैं, सारे लोग जॉब में रहेंगे अपने बने, कोई दिक्कत नहीं है, कोई टेंशन नहीं है। आगे जो जो फैसला आएंगे, आगे जो जो चीज़ें पॉइंट आते रहेंगे, जो भी सुप्रीम कोर्ट में लगा हुआ है, छत्तीसगढ़ वाले सुप्रीम कोर्ट में गए हैं, तो और क्या क्या सुनवाई होते हैं, सारा कुछ मैं आप लोग के साथ इस चैनल के माध्यम से शेयर करता रहूंगा। पर जो मैंने पॉइंट बताया आपको, दो पॉइंट, वो पॉइंट जरूर हर जगह हर एडवोकेट को रखना चाहिए। पॉइंट मेरा नहीं है, सुप्रीम कोर्ट का पॉइंट है भाई। जहां जहां एडवर्टाइजमेंट में शामिल किए गए हैं स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, वहां b.ed शामिल रहेंगे। तो भैया मेरा पॉइंट थोड़ी है, वही पॉइंट को तो दोहराया एमपी हाईकोर्ट, वही ना दोहराया कि जहां जहां b.ed वाले केस करने, जहां जहां b.ed वाले सुप्रीम मतलब कोर्ट में गए थे एलिजिबल, उनको शामिल नहीं किया गया था, वहां पर रेट्रोस्पेक्टिव लागू होंगे, और जहां जहां नहीं गए थे वहां प्रोस्पेक्टिव लागू होंगे। तो भैया सुप्रीम कोर्ट खुद कहा है, सुप्रीम कोर्ट अपना गलत करेगा क्या? नहीं करेगा। तो पॉइंट रखना चाहिए। और मेरे इतने साथी हैं, सारे लोग जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके जुड़े रहें। कहीं ना कहीं आप सारे राज्य में b.ed धारक के लिए खुशखबरी आता हुआ दिखाई दे रहा है। शायद सारे जगह जो प्राइमरी में जहां जहां एडवर्टाइजमेंट आए थे वहां वहां शामिल होना चाहिए, क्योंकि ना यहां पर बच्चे का गलती था ना किसी का गलती था। और शायद आठ अप्रैल जो दो हज़ार चौबीस में जो जजमेंट आया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, वहां पर शायद अगर सुधार कर दिया जाए कुछ और, तो कहीं ना कहीं सारे b.ed धारक को राहत मिल पाएंगे। और मेरा रिक्वेस्ट रहेगा, और जितने भी नेता हैं b.ed का, मैं कोशिश करूंगा कि सीनियर से सीनियर b.ed के जो एडवोकेट हैं उतारे जाए कोर्ट में, जिससे कहीं ना कहीं जो b.ed धारक है उनको सफलता मिल पाए, क्योंकि लगातार परेशान है और परेशान किया गया, अब कहीं ना कहीं जो है उनको सफलता मिल रहा है। पर परेशान ना होया करे। जो मैंने बात बताया था, जो मैंने बात बोला था, ये बात मेरा हंड्रेड परसेंट सही साबित हुआ और होता हुआ दिखाई भी दे रहा है सारे। ठीक है, तो जितने मेरे साथी हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके जुड़े रहें। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।